नमस्कार साथियों, वर्तमान में आपने Sri Lanka Economic crisis के बारे में सुना होगा। आइए आज अपन इसी पर विस्तार से चर्चा करते हैं। मैं सत्यनारायण टेलर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं इस वीडियो पर। अपन प्रारंभ करते हैं। Sri Lanka का तुगलकी फरमान जो जारी हो रखा है, तबाही के कगार पर sri lanka खड़ा है और भारत के लिए भी बड़ा खतरा बन सकता है इसके। कोलंबो, चीन के कर्ज की जाल में sri lanka अब आर्थिक संकट के दौर में भुखमरी का सामना करने जा रहा है। यही कारण है sri lanka की सरकार ने पिछले हफ्ते में देश में आर्थिक आपातकाल की घोषणा कर दी। खाद्य पदार्थों की बढ़ती कीमतें, मुद्रा में गिरावट और तेजी से घटते हुए विदेशी मुद्रा भंडार sri lanka की मुश्किलों को और बढ़ा रहा है। हालात बिगड़ गए हैं। राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे और विभिन्न आवश्यक वस्तुओं की सप्लाई के बारे में सेना को बुलाना पड़ रहा है। आर्थिक तंगी के कारण sri lanka को चीन से बार बार कर्ज लेना पड़ रहा है, जिससे sri lanka और चीन के उपनिवेश का बड़ा खतरा बढ़ रहा है, जो भारत के लिए चिंता का विषय बना हुआ है। sri lanka का विदेशी भंडार निचले स्तर तक जा चुका है। sri lanka का विदेशी भंडार 2019 में 7.5 बिलियन डॉलर से गिरकर जुलाई लगभग दो टू पॉइंट एट बिलियन डॉलर हो गया है। विदेशी मुद्रा में कमी के कारण sri lanka के लोगों को विदेशों से माल आयात करने में ज़्यादा मात्रा में पैसों का भुगतान करना पड़ रहा है ओवरड्राफ्ट के रूप में। इसलिए sri lanka की रुपए के मूल्य का लगभग आठ फीसदी गिरावट हो चुकी है और sri lanka में खाद्य पदार्थों का आयात बड़ी मात्रा में किया जा रहा है, जैसे रुपए में आई गिरावट के कारण खाद्य पदार्थों की कीमत में भी तेजी देखी जा रही है। आर्थिक संकट में कैसे फंसा sri lanka? और sri lanka आर्थिक संकट में फंसने के कई कारण बताए जा रहे हैं। चीन का कर्ज, पर्यटन उद्योग, नकदी खाद्यान्न से उत्पादन कमी जैसे कई कारण शामिल हैं। और sri lanka का सकल घरेलू उत्पादन जो है पर्यटन उद्योग की हिस्सेदारी का दस परसेंट से भी ज़्यादा हिस्सा है। कोरोना महामारी भी इसका बहुत बड़ा कारण है। ट्रेवल बैन के कारण sri lanka की पर्यटन उद्योग की कमर टूट गई है। तमाम देशों के प्रतिबंध के हालात को हटाने के बावजूद भी काफ़ी कम संख्या में पर्यटक sri lanka की ओर रुख कर रहे हैं। राजपक्षे की तुगलकी फरमान जो वो जारी हुआ है उससे मुसीबतें बढ़ी है। sri lanka के महिंद्रा राजपक्षे सरकार ने खेती में रासायनिक उर्वरकों के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। ऐसे में कृषि उत्पादन में होने कम होने से खाद्य संकट और गहराने के आसार दिखाई दे रहे हैं। इस साल की शुरुआत में राजपक्षे ने sri lanka को 100 परसेंट जैविक कृषि वाला दुनिया का पहला देश बनाने की योजना सार्वजनिक की है। और sri lanka के चाय विशेषज्ञ हरमन गुणरत्न जैसे कई लोगों का मानना है कि जैविक खेती की और जबरन जोर देने से चाय व अन्य फसलों का उत्पादन आधा ही रह जाएगा। sri lanka की सरकार अपना ही राग अलाप रही है। sri lanka की आर्थिक संकट को ठीकरा आवश्यक आपूर्ति की जमाखोरी रस सट्टेबाजों पर फोड़ रही है। सरकार का आरोप है कि जमाखोरों के कारण देश में खाद्य कीमतों में वृद्धि हो रही है। सार्वजनिक सुरक्षा अध्यादेश आर्थिक आपातकाल की घोषणा करनी पड़ी sri lanka में और sri lanka की सेना को व्यापारियों को खाद्य आपूर्ति जब्त करने और उपभोक्ताओं को उचित मूल्य आपूर्ति का काम सौंपा गया। ये सुनिश्चित करने की शक्ति प्रदान की गई है जिसे विदेशी मुद्रा का भंडार केवल आवश्यक वस्तुओं के खरीद के लिए ही किया जा सके।
सरकार ने पिछले हटने का इनकार कर दिया है। सरकार पूर्ण रूप से जैविक खेती के लिए तैयार है और आक्रामक प्रयास कर रही है और समाप्त करने से इनकार करते हुए दावा किया कि जैविक खेती के अल्पकालिक दर्द की भरपाई दीर्घकालिक लाभों के लिए अति आवश्यक हो जाएगी। इसे किसानों को एक विकल्प के रूप में जैविक उर्वरकों की आपूर्ति करने का वादा दिया है और श्रीलंका के केंद्रीय बैंक जो है, इस साल की शुरुआत में व्यापारियों को अमेरिकी डॉलर के लिए 200 से अधिक श्रीलंकाई रुपए का आदान प्रदान रोक दिया गया है, प्रतिबंध लगा दिया गया है। श्रीलंका पर कुल पचपन अरब डॉलर का कर्ज बताया जा रहा है और पचपन डॉलर अरब का कर्ज रिपोर्ट के अनुसार धनराशि श्रीलंका की कुल जीडीपी की 80 प्रतिशत बताई जा रही है। इसमें सबसे अधिक कर्ज चीन और एशियन डेवलपमेंट बैंक का बताया, जबकि जापान और विश्व बैंक का स्थान भारत की श्रीलंका की जीडीपी का दो परसेंट ही कर्ज को बताया जा रहा है। डोनेशन और डिप्लोमेसी में भी श्रीलंका का साथ चीन दे रहा है और श्रीलंका ने जून के मध्य कोरोना वायरस से निपटने के लिए चीन निर्मित फेस मास्क, चिकित्सा उपकरण एवं खेप प्रदान की गई है और इस बात का सबूत भी है कि श्रीलंका बीजिंग की विदेश नीति और डोनेशन डिप्लोमेसी का महत्वपूर्ण हिस्सा बनना बनता जा रहा है। आर्थिक कर्ज से श्रीलंका को बेदम करने के लिए चीन खुद वायरस को वायरल फैलाकर इसका इलाज कर रहा है। हिंद महासागर में चीन के विस्तार का केंद्र भी श्रीलंका बताया जा रहा है। चीन की Indo Pacific expansion and belt and road initiative BRI का जिक्र भी हमने पूर्व वीडियो में किया था और चीन ने श्रीलंका को शामिल कर लिया है। श्रीलंका में चीन का कर्ज न चुक पाने के कारण हवन टोटा बंदरगाह चीन की merchant port holding limited company 1.12 अरब डॉलर साल में 2017 में निन्यानवे साल के लीज पर दे दिया गया है, जबकि यह श्रीलंका का पोर्ट वापस चाहता है। महिंद्रा राजपक्षे का कार्यकाल चीन से बड़ी नज़दीकियों के कारण महिंद्रा राजपक्षे का कार्यकाल श्रीलंका और चीन के बीच नज़दीकियां बढ़ गई है, जो श्रीलंका के विकास के नाम पर चीन से खूब कर्ज ले रही है। जबकि चुकाने की बारी आई तो श्रीलंका के पास कुछ नहीं बचा है, जिससे हवन टोटा पोर्ट जो है पंद्रह हज़ार एकड़ जगह इंडस्ट्रियल जोन के लिए चीन को सौंपना पड़ रहा है, यानी चीन को इस बंदरगाह को सौंप दिया गया है। इसमें हिंद महासागर में अपनी गतिविधियों को जारी रखने के लिए चीन ने इस बतौर नेवल बेस में भी प्रयोग कर रहा है। हमने पूर्व के वीडियो में भी इसकी क्राइसिस के बारे में, लेबनान के क्राइसिस के बारे में बताया था। Thank you for this video.